नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं आपके लिए 22 फरवरी 2015 को जो ctet का एग्ज़ाम हुआ था उसके आज MATHs pedagogy के क्वेश्चन करेंगे। इससे पहले मैंने आपको 2011, 2012, 13, 14 और 15, उसके बाद 17, 18, 19 सारे ओल्ड पेपर गणित के करा चुका हूँ। अगर किसी ने नहीं देखा है तो वो प्ले लिस्ट में जाकर देख लेना। कल मैं आपके लिए वापस से 2011 से 2019 तक जितने भी MATHs pedagogy के ओल्ड पेपर में क्वेश्चन आए थे ctet के, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा। कल आपके लिए एक बजे क्लास मिलेगी आपको, जिसमें आपको 2011 से 2019 तक जितने भी MATHs pedagogy में क्वेश्चन आए हैं उन सारे क्वेश्चन कराऊंगा। उसके बाद उसकी पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूंगा। आज शाम को उसकी पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूंगा। अगर किसी को पीडीएफ नहीं मिलती है तो nine seven five three seven four double nine eight six पर मैसेज कर देना। उसके बाद आपको कल एक बजे क्लास मिलेगी, उसमें आपको ग्यारह दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार उन्नीस मतलब बारह प्रैक्टिस सेट रहेंगे, उसमें मतलब एक सेट में बीस क्वेश्चन मिलते हैं, तो आपको दो सौ क्वेश्चन करने को मिलेंगे। अगर आप सब इस वीडियो से अगर देखना चाहते हो तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, तो मैं आपके लिए ये सारे क्वेश्चन एक बार और रिपीट करवा दूँगा। शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की। आज के हमारा पहला क्वेश्चन होगा गणित पेडालॉजी का। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? एक सम संख्या और एक विषम संख्या का अंतर एक सम संख्या हो सकता है। दो विषम संख्याओं और एक सम संख्याओं का योगफल एक सम संख्या है। तीसरा है तीन विषम संख्याओं का योगफल एक सम संख्या है। और चौथा है तीन विषम संख्याओं का गुणनफल एक सम संख्या है। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा, दो विषम संख्याओं और एक सम संख्याओं का योगफल एक सम संख्या है। यह कथन सही है। ऑप्शन नंबर दूसरा हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्य चर्चा अपेक्षाओं के साथ मेल नहीं खाता? वर्गीकृत आंकड़ों के निरूपण का विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना, दैनिक जीवन की तार्किक कार्य प्रणाली तथा गणितीय सोच के बीच संयोजन का विकास करना। तीसरा है मानक परिकलन प्रणाली से संख्या संबंधी संक्रियाओं के करने में भाषा और प्रतीक चिन्हों का विकास करना। और चौथा है भिन्नों को पूर्ण के अंश के रूप में प्रदर्शित करना तथा सरल भिन्नों को व्यवस्थित करना। कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्य चर्चा अपेक्षाओं के साथ मेल नहीं खाता?
तो वर्गीकृत आंकड़ों को निरूपण करना और विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना, यह प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्य चर्चाओं की अपेक्षा के साथ मेल नहीं खाता। ऑप्शन नंबर पहला। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय क्या है? विद्यार्थियों को गणित समझने में सहायता करना, उपयोगी क्षमताओं को विकसित करना, बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना या ज्यामिति के प्रमेयों और उनके प्रमाणों का स्वतंत्र रूप से सर्जन करना। बताएं, गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य यह है कि बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का क्या करना, विकास करना। ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला क्वेश्चन बताएं, प्राथमिक स्तर पर टेन ग्राम बिंदु के खेल, प्रतिरूप इत्यादि का प्रयोग विद्यार्थी की सहायता करते हैं। स्थानिक समझ की योग्यता में वृद्धि के लिए, संख्याओं की तुलना का बोध विकसित करने में, परिकलन कौशलों के संवर्धन में या मूलभूत संक्रियाओं को समझने में। बताएं, प्राथमिक स्तर पर टेन ग्राम बिंदु के खेल और प्रतिरूप इत्यादि का प्रयोग विद्यार्थियों की सहायता करते हैं, किसके लिए सहायता करते हैं? तो वो है स्थानिक समझ की योग्यता में वृद्धि करने के लिए। किसके लिए? ऑप्शन नंबर पहला। अगला क्वेश्चन बताएं, ये सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। आकृति की इकाई से अध्यापक विद्यार्थियों से आकृति के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहता है। इस क्रियाकलाप में निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य प्राप्त क्रिया किया जा सकता है? ज्ञान, समझ या बोध, रचना सर्जन या अनुप्रयोग। बताएं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, रचना और सृजन। आकृति के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहा जाता है तो वो होता है रचना का सृजन करना। ऑप्शन नंबर तीसरा हमारा सही आंसर होगा। कक्षा चौथी का छात्र अर्जुन संख्या प्रणाली से संबंधित सभी प्रश्नों का उत्तर मौखिक रूप से दे सकता है, परंतु संख्या प्रणाली पर आधारित समस्याओं को हल करने के लिए गलतियां करता है। लिखने में उसकी त्रुटियों को सुधारने के लिए सबसे उपचारात्मक तकनीक क्या है? ऑप्शन नंबर पहला है वास्तविक जीवन के अनुभवों को गणितीय संकल्पनाओं के साथ संबंधित करना, उसको एक कार्यपत्रक देना जिससे समस्या आंशिक रूप से हल की गई हो और उसे खाली स्थान भरने हो। तीसरा है संख्या प्रणाली की समस्या हल करने के लिए एक से अधिक तरीके दिखाना, उसे दस अभ्यास परीक्षाएं देना। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखो, कक्षा पाँचवीं का छात्र अर्जुन को संख्या के संबंधित प्रश्नों का मौखिक रूप से उत्तर दे सकता है, तो उसके लिए उसको एक कार्यपत्रक देना जिसमें जिस उसकी समस्या आंशिक रूप से हल की गई हो और उसे खाली स्थान भरने हो। ऑप्शन नंबर दूसरा।
अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय, ये देखो राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा के क्वेश्चन तो आपको डेफिनेटली सारे देख के जाने हैं, इसके ऊपर मैं आपको एक वीडियो बना दूंगा। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा मतलब मैं आपको एक तारीख से चैप्टर वाइज ही चालू करूँगा, इसलिए मैंने आपको ओल्ड पेपर शुरू करे। ओल्ड पेपर में कल आपको छः तीन घंटे की दो दो तीन तीन घंटे के दो वीडियो बना के आपको सेंड कर दूंगा, तो आपके सारे ओल्ड पेपर के गणित पेडालॉजी हो जाएगी। उसके बाद मैं एक तारीख से आपके चैप्टर वाइज चालू कर दूँगा। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य क्या है? संख्यात्मक कौशलों का विकास, बीज गणित पढ़ाना, परिकलन व मापन पढ़ाना, रैखिक बीज गणित से संबंधित दैनिक जीवन की समस्याओं की शिक्षा। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालयों में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य है बीज गणित पढ़ाना। क्या पढ़ाना? बीज गणित पढ़ाना। अगला क्वेश्चन है, एक बच्चा जिस अवस्था में सभी संख्या संबंधी संक्रियाओं को करने में सक्षम है तथा भिन्नों के संप्रत्यय की व्याख्या करने में सक्षम है, वह अवस्था है संक्रियात्मक अवस्था, आरंभिक अवस्था, परिमाणात्मक अवस्था या विभाजनात्मक अवस्था। तो वो है विभाजनात्मक अवस्था। एक बच्चा जिस अवस्था में सभी संख्या संबंधी संक्रियाओं को करने में सक्षम है तथा भिन्नों के संप्रत्यय की व्याख्या करने में भी सक्षम है, तो वह विभाजनात्मक अवस्था कहलाती है। एक अध्यापिका अपनी कक्षा में गुणा को बार बार किए जाने वाले जोड़ के रूप में बता रही हैं। उसके बाद समान संख्या की वस्तुओं का समूह कर गुणा के रूप में बता रही हैं। तत्पश्चात चिन्ह चिन्ह लगा रही हैं, गुणी गुणा से यह चिन्ह है, इससे परिचित कर रही हैं तथा अंत में गुणनफल पता करने के लिए आड़ी तिरछी रेखाएं अथवा माचिस की तीलियों की सहायता से एक छोटा क्रियाकलाप करती हैं। यह अध्यापिका क्या कर रही हैं? कक्षा को आनंददायी बनाने के लिए तरह तरह के प्रस्तुतिकरण, मूर्त से अमूर्त संप्रतियों की ओर के रूप में एक पाठ का विकास, विभिन्न अधिगम शैलियों वाले शिक्षार्थियों का ध्यान रखना या गणित में कम सफल बच्चों के लिए उपचारात्मक युक्ति प्रदान करना। बताइए क्या कर रही हैं? तो इसका आंसर है मूर्त से अमूर्त संप्रत्यय की ओर के रूप में एक पाठ का विकास करना, ऑप्शन नंबर दूसरा। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में गणितीकरण, मनोरंजनात्मक क्रियाकलाप तथा चुनौतीपूर्ण ज्यामितीय पहेलियाँ संबंधी क्रियाकलाप महत्वपूर्ण है क्योंकि वे विद्यार्थियों को उनकी गणित कक्षा की एकरूपता तथा दैनिक चर्चा के कारण होने वाली ऊब से बाहर लाते हैं। वे प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को उचित अवसर प्रदान करते हैं। वे प्रत्येक शिक्षार्थियों की स्थानिक व विश्लेषणात्मक योग्यता के संवर्धन में सहायक हैं या वे गणित में कम सफल विद्यार्थियों तथा मंद गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों में रुचि उत्पन्न करने में सहायक हैं। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा, वे प्रत्येक शिक्षार्थियों की स्थानिक व विश्लेषणात्मक योग्यता के संवर्धन में सहायक हैं।
अगला क्वेश्चन है, वैदिक गणित आजकल विशेष रूप से प्राथमिक विद्यालयों के बच्चों में बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है। इसका प्रयोग निम्नलिखित में से किसके विकास संवर्धन में होता है? विद्यार्थियों के गणित में समस्या समाधान कौशल, विद्यार्थियों की गणित में एकाग्रता, गणित में गणना के कौशल तथा गति, या विद्यार्थियों की गणित में परिकलन प्रक्रिया की समझ। वैदिक गणित आजकल विशेष रूप से प्राथमिक विद्यालय के बच्चों में बहुत ही लोकप्रिय हो रहा है। तो यह इसका सही आंसर है कि गणित में गणना के कौशल तथा गति, ऑप्शन नंबर तीसरा। प्राथमिक अवस्था में गणित में रचनात्मक मूल्यांकन में अंतर्निहित हैं सामान्य त्रुटियों की पहचान, क्रिया प्रणाली के ज्ञान और विश्लेषणात्मक प्रतिभाओं की परीक्षा, विद्यार्थियों के ग्रेड और रैंक, अधिगम में असंगति और शिक्षण में कमियों को पहचानना। प्राथमिक अवस्था में जो गणित की रचनात्मक मूल्यांकन में अंतर्निहित क्या है? तो ऑप्शन नंबर चौथा, अधिगम में असंग असंगति और उसके शिक्षण में कमियों को पहचानना। अगला क्वेश्चन, एक शिक्षक गणित के संप्रत्यों को सिखाते हुए खोज परक उपागम का उपयोग करती हैं, विद्यार्थियों की व्यवहारिक क्षमताओं का उपयोग करती हैं और उन्हें चर्चा में शामिल करती हैं। यह युक्ति किसके प्रयोग के लिए करते हैं? विद्यार्थियों में व्यवहारिक क्षमताओं के विकास के लिए, एक निश्चित प्रकार की सोच व तार्किकता विकसित करने के लिए, गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए, या गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा एक निश्चित प्रकार की सोच एवं तार्किकता विकसित करने के लिए। अगला क्वेश्चन, एक शिक्षिका कक्षा पांचवी की शैलजा से एक आकृति के परिमाप के बारे में पूछती हैं। एक जो शिक्षिका है वो शैलजा से एक आकृति के परिमाप के बारे में पूछती हैं, तो वह शैलजा से उसके हल को अपने शब्दों में बताने को भी कहती हैं। शैलजा समस्या का सही हल करने के समक्ष भी परंतु उसकी व्याख्या करने में सक्षम नहीं थी। यह शैलजा की निम्न विशेषता प्रदर्शित करती है। परिमाप के संप्रत्यय की कम समझ परंतु अच्छी मौखिक योग्यता, निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और निम्न स्तरीय गणितीय प्रवीणता। तीसरा है निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और उच्च स्तरीय गणितीय प्रवीणता, या कम आत्मविश्वास स्तर तथा कम गणितीय कौशल। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या है? ये है निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और उच्च स्तरीय गणितीय प्रवीणता। गणित की पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का उद्देश्य दैनिक जीवन चर्चा में बदलाव करना, समय का बेहतर सदुपयोग सुनिश्चित करना, विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना और विद्यार्थियों को आनंद व मस्ती प्रदान करना। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है, आखिरी क्वेश्चन है आज, गणित की पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावित करने का उद्देश्य है दैनिक जीवन में बदलाव करना। ये आज आपके 20 क्वेश्चन थे।
जो आपकी ओल्ड पेपर में आए थे। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको सारे ओल्ड पेपर के वापस से क्वेश्चन चाहिए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। अगर चैनल किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।